A I M I am यानी असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी ने आखिर खेला कर ही दिया। पिछले पाँच सालों में, छः सालों में जिस तरह से इस पार्टी ने अपना ग्राफ बढ़ाया है, उसे देख करके आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सीमांचल के क्षेत्र में इनकी तूती बोलती है। आरजेडी जो एम वाई समीकरण का अपने आप को पुरोधा कहती है, उसी के आधार पर वो सत्ता में काबिज होने का दम भरती है। आज उससे भी आगे निकलने का होड़ लग गया है। आपको बता दें कि बिहार में राजनीतिक रूप से उथल पुथल तो मचा ही हुआ है। इस सब के बीच में पांच विधायकों के साथ असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी पूरी तरह से बिहार के राजनीति में एक हॉटकेक बनी हुई है। हर कोई इसे अपने पक्ष में करना चाहता है और ओवैसी की ये पार्टी लोगों को अपने पक्ष में करना चाहती है। इन सारे मसलों को अगर ध्यान से देखा जाए तो आपको एक चीज़ पता चलेगा कि आरजेडी अपने एक सौ दस विधायकों के साथ, महागठबंधन की मैं बात कर रहा हूं, एक सौ दस विधायकों के साथ अगर दम भर रही है कि वो सरकार बना सकती है तो उसमें पांच विधायक और जोड़ लीजिए ओवैसी के। इतना ही नहीं, अगर बात करें नीतीश कुमार की तो उन्होंने भी कोशिश किया था, वो और लोगों के साथ कोशिश में कामयाब हो गए, लेकिन ओवैसी की पार्टी इस कोशिश को नाकाम कर दी। आपको बता दें, अख्तरुल इमाम पार्टी के जो अध्यक्ष हैं प्रदेश के, वो बड़ी ही मुखर होकर के बातें करते हैं। हमने पहले भी उनसे बातचीत किया है, जिसके आधार पर आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि वो कितना कड़क राजनीतिज्ञ हैं। अपनी बातों को रखने में वो जरा भी हिचकते नहीं हैं। आज उन्होंने एक बहुत बड़ा खेला कर दिया और ये खेला था सीधे शहाबुद्दीन के घर पर पहुंचना। मरहूम शहाबुद्दीन के घर पर पहुंच करके चालीसवां के बाद गए हैं और जा करके उन्होंने ओसामा से मुलाकात की। ओसामा से मुलाकात करने के लिए सिर्फ अकेले नहीं गए थे, बल्कि उनके पांचों विधायक ये दिखाने के लिए गए थे कि हमारी ताकत कितनी है, यदि आप हमारे साथ आ जाएं तो ये ताकत कई गुनी बढ़ जाएगी। बातचीत करते हुए पत्रकारों से अख्तरुल इमाम ने बहुत सारी बातें कही। उसमें उन्होंने कई प्रश्नों के जवाब भी दिए और साफ तौर पे कहा कि जिस तरह से अपना पूरा जीवन शहाबुद्दीन ने आरजेडी के लिए और बिहार के लोगों के लिए लगा दिया, उनके अंतिम वक्त में जिस तरह से आरजेडी ने उनका साथ छोड़ा, वो देख करके दुख ही नहीं, भीतर से काफ़ी तकलीफ होती है। उन्होंने साफ तौर पे कहा, एक शेर पढ़ते हुए उन्होंने कहा कि ये क्या ऐसा रह गया कि लाखों करोड़ों दिलों में रहने वाले शहाबुद्दीन को अपने मिट्टी तक नसीब नहीं हो पाई। इस पूरे वाक्य को आप सुनिए कि क्या कुछ कहा पत्रकारों से बातचीत करने के दौरान और किस तरह से खेला होने का एक बड़ा साइन दे दिया अख्तरुल इमाम ने। सुनिए क्या कह रहे हैं।
और हम लोगों के आने में देर बारी बारी से हम लोग नहीं आए, पांचों हमारे जो एम एल एज़ हैं एम I am के, वो सभी लोग आए हैं। बैरिस्टर जनाब असदुद्दीन साहब का हुक्म भी पहले था, वो बेचारे अभी नहीं आ सके हैं कि, लेकिन उनकी तरफ से भी हम लोग ताज़ियत करने आए हैं और अपना भी फरीजा था ताज़ियत करने का। तो हम सभी लोग यहाँ पर इस वक्त एम I am के खादिम लोग पहुँचे हुए हैं।
सर सर ये दौरा सर ये दौरा राजनीतिक है।
मीटिंग चली है, क्या कुछ बातें हुई हैं सर?
देखिए, सवाल ये पैदा होता है कि रिश्ता अगर किसी आदमी को मंदिर से और मस्जिद से है तो सफ़र भी करता है तो बैठकर इबादत कर लेता है। आप कहिएगा कि नमाज के लिए कि पूजा के लिए है, भाई असल मामला ताज़ियत के हम आए हैं, है ना। गम में बर वक्त चूँकि बिहार की गवर्नमेंट जिसकी जिम्मेदारी बनती थी कि जो लाखों लोगों के दिलों में बसते थे उसको अपनी बस्ती का कब्रिस्तान नसीब नहीं हो सका, उस मौके से हम लोग नहीं आ सके। और आज तो हम लोग बल्कि कहेंगे कि बिहार हुकूमत की जिम्मेदारी है कि इनको ज़्यादा से ज़्यादा सिक्योरिटी, बल्कि सच्ची बात तो यह है कि जेड क्लास की सिक्योरिटी मिलनी चाहिए जिस खानवादे से इनके ताल्लुक़ रहे हैं।
सर, सर एक वीडियो वायरल हो रहा था जिसमें कहा गया था कि असदुद्दीन ओवैसी साहब जब उनसे हेल्प मांगा गया शहाबुद्दीन साहब के लिए तो उन्होंने कहा कि आप मदद आर जे डी से मांगिए। इसमें कितनी सच्चाई है सर, जरा बताइए।
नहीं, अब मदद आर जे डी से मांगने के लिए इनके तरफ से कोई मदद की बात नहीं कही गई थी, उनके दोनों के तो रफ़ीकाना ताल्लुकात थे। अब आर जे डी का मामला इनके साथ क्या रहा वो तो आप लोग अच्छी तरह से जानते हैं, है ना। कि मैं सोच सिकंदरपुरी का एक शेर पढ़ता हूँ कि उन्होंने कहा था कि गुस्ल भी हो चुका लोग कफना चुके, जिनके खातिर मरे वो ये कहने लगे, मरने वाले से अब रिश्ता नाता है क्या कब्र तक जाना ज़रूरी। तो मामला तो ये है कि उन लोगों से पूछिए, इनके रफ़ीकाना ताल्लुकात थे।
सर अभी आपने ऑफर दिया है
और
तो सर क्या लग रहा है जिस तरह से तेजस्वी यादव
शहाबुद्दीन साहब के लड़के को, अभी
दे
का क्या लग रहा है जिस तरह तेजस्वी यादव का रवैया रहा है, वो पहुंचे नहीं है,
आपने ऑफर दिया है शहाबुद्दीन साहब के लड़के को एम I am के आने के लिए?
ये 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 ये
ऐसे में क्या लग रहा है अब ओसामा साहब को एक डिसीजन लेने की जरूरत है, सब डिसीजन लेने की?
देखिए, ओसामा साहब जनाब
पीछे होना
तो आप पीछे हो जाइए, मतलब तोहरे अकेले बाबे
मरहूम डॉक्टर शहाबुद्दीन
अरे भैया
सब लोग परेशान हो गए
साहब का अक्स है और लोगों को क़यादत की तलाश है। और ओसामा में अल्लाह तबारक ताला ने बहुत सारी सिफत अता की है। तालीम याफ्ता नौजवान है, एक संजीदा नौजवान है और बाप की जमामर्दी और बाप के तरह मुखलिस है वो नौजवान, इसलिए उनको मकाम मिलना चाहिए।
भाई अंदर से कर डले सब लोग के पीछे बा तोहरे खाली आगे।
इस बात की कोई पार्टी क्या किसी को लीडर बनाएगी, जिनके लोगों जिन लोगों के दिलों में वो बसे हुए थे। यकीनन है कि नौजवानों का जो तबका जिस जोश और जज्बे से और जो महरूम और मजलूम तबका जो उम्मीद भरी नज़रों से शहाबुद्दीन साहब की तरफ देख रहे थे, आज ओसामा की तरफ देख रहे हैं।
आप सर ऑफर किए हैं क्या पार्टी में आने के लिए?
सर ओवैसी साहब मजबूत होने के लिए क्या आप लोग कुछ
सर, एक सवाल है कि सरकार में उथल पुथल मची हुई है, क्या होने वाला है, क्या लग रहा है?
अब ये बातें तो अभी देखिए, हम लोग तो जान ही रहे हैं कि एक तरफ है माह रोशन, एक तरफ है माह रू, दो तरफ की आग में कैसे बचेगी आबरू। हमारा मामला तो ये है, एक तरफ मुखालिफीन की जमात है, एक तरफ हिज़्ब हुकूमत है। उनको कहिए जो जोड़ने और तोड़ने के आदी हैं। एम I am कभी भी इक़्तिदार की राजनीति नहीं करती। एम I am का अपना साफ कहना है कि महरूम तबक़ात को इंसाफ मिले, लोगों को हक़ और हुकूक मिले। हम इस बात के तलबगार हैं, हम इंसाफ के तलबगार हैं, हम इक़्तिदार के तोड़ने और जोड़ने पर बहुत विश्वास नहीं करते।
सर, आपके पार्टी के विधायक इजहार जी जो आपके साथ हैं, उनको ऑफर मिला हुआ है राजद से। हाल ही में उन्होंने बयान दिया है कि अगर तेजस्वी यादव कुछ इस तरह का कदम उठाते हैं तो बिल्कुल हम लोग सोचेंगे। कैसे देखते हैं?
अब सवाल ये पैदा यकीनन है कि ऐवान में हम हैं और आवाम ने हमें जिता कर भेजा है, तो गांव की सड़क पुल पुलियों के लिए नहीं भेजा है, बल्कि बिहार में एक अच्छी हुकूमत बने, अच्छे लोगों के हाथों में इक़्तिदार आए, फ़िरका परस्ती से समाज बचे, इस तरह की कोशिश करनी चाहिए। तो उन्होंने तो ठीक ही कहा है कि भाई सभी लोग अभी खुशामद करते हैं, ये सिर्फ हुकूमत बनाने जोड़ने तोड़ने पर कोशिश करते हैं। अभी हम लोग देखेंगे जो समाज के लिए अच्छा होगा उसके बारे में हम लोग सोचेंगे।
सर अभी सर अभी ऑफर दिए हैं कि नहीं?
यानी आप लोग भी जोड़ने तोड़ने या सर, शहाबुद्दीन साहब के परिवार को आर जे डी में बने रहना चाहिए या फिर पार्टी को छोड़ देनी चाहिए?
आप ओसामा साहब को ऑफर दिए हैं कि नहीं?
क्योंकि इस ऐन वक्त पे जब वहाँ पे ओसामा साहब इधर उधर भटक रहे थे, किसी ने, जैसा कि उन लोगों का मानना है कि
देखिए, हम तो चूँकि गम की इस महफिल में इस वक्त आए हैं उधर शरीक होने के लिए, और मैं समझता हूँ ओसामा एक साले फ़िक्र का तालीम याफ्ता नौजवान है। मरहूम शहाबुद्दीन साहब के से के करीब करीब रहने वाले उनके दोस्तों का भी एक हल्का है। अभी मरहूम की अहलिया मोहतरमा हिना साहिबा साहिबा वो इस वक्त इद्दत गुजार रही हैं। मैं समझता हूँ कि वो भी संजीदा लेडी हैं। उसके बाद ये लोग जो भी फ़ैसला लेंगे तो ज़ाहिर है इनका फ़ैसला सिर्फ इनकी ज़ात के लिए नहीं बल्कि उन तमाम तर लोगों को सामने में रख कर लेंगे जिनकी क़यादत मरहूम शहाबुद्दीन साहब करते हैं। हम लोग का क्या दखल हो सकता है?
शाहबुद्दीन साहब के निधन को एक साजिश बताया जा रहा है, तो क्या लग रहा है अगर साजिश के तहत हत्या की गई तो ओसामा साहब को सुरक्षा
सर लेकिन फिलहाल आप लोगों की नजर जो है।
नहीं, हाँ, यकीनन यकीनन ओसामा साहब को हमने पहले भी कहा कि ओसामा साहब को इस वक्त जेड क्लास की सिक्योरिटी मिलनी चाहिए।
मिलनी चाहिए? बढ़िया सुरक्षा।
जो इस वक्त लाकानूनियत है और जो खौफ व हरास का माहौल बना हुआ, ऐसे वक्त में तो चाहिए ही कि इनको वो किया जाए। आखिर मैं ये कहता हूँ कि जब शहाबुद्दीन साहब को बिहार की वादियों में नहीं रहने दिया गया और लॉ एंड ऑर्डर की कमज़ोरी ही तो थी कि दिल्ली भेजा गया, तो जब उसको भेजा गया है तो उसके बेटे की हिफाजत के लिए तो हुकूमत की जिम्मेदारी बनती है कि उसको खातिर ख्वाह सिक्योरिटी का निज़ाम करे उसके लिए।
सर एक सिक्किम में एक आदमी की मौत हुई थी जिसमें आपके पार्टी के वहाँ के विधायक ने उनको वहाँ से मौत मतलब उनको बुला करके यहाँ मैयत हुआ था उनका, लेकिन आप लोगों ने शहाबुद्दीन साहब के लिए आवाज सदन में क्यों नहीं उठाया?
सा, नहीं, सा, सदन का मामला ये हुआ कि शहाबुद्दीन साहब के इंतकाल के बाद आपको खबर होनी चाहिए कि सदन का एहतमाम नहीं हुआ है। हम लोगों ने अपने तौर पर मकदूर पर पूरी कोशिश की कि शहाबुद्दीन साहब को घर लाया जा सके। हम ही नहीं, बहुत सारे लोगों ने कोशिश की, बल्कि बिहार के तड़पते हुए नौजवानों का एक बड़ा तबका हुजूम, लाखों लोगों की ख्वाहिश थी कि साहब शहाबुद्दीन साहब को दो गज ज़मीन अपने शहर में अपनी बस्ती में मिलनी चाहिए। ये तो हुकूमत को फैसला करने का वक्त था। कोरोना में आपने नहीं देखा कि कोरोना में एक समझिए कि कर्फ्यू का नफाज, लोगों की ज़बान बंद, सड़कों पर आना बंद, ये सारा कुछ तो गोया इस तरह से गोया कर्फ्यू के नफाज में इन लोगों ने फैसला लिया। हम लोगों की पूरी ख्वाहिश थी, पूरी कोशिश थी, हमारे लीडर ने कोशिश की, हम लोगों ने कोशिश की, सारे लोगों ने कोशिश की।
सर इस सर इस मुलाकात को क्या समझा जाए कि आप कहीं ओवैसी की
जेडीयू के सर जेडीयू के सर सर जेडीयू के बड़े बड़े नेताओं का ऑफर आ रहा है इनके लिए, क्या कहेंगे?
भाईजान, मामला ये है कि ये फैसला तो अजीज़ी ओसामा साहब को, और जाहिर है कि उनकी वालदा इस इस हालत में नहीं है कि कोई सियासी फैसला लें। इद्दत के बाद मैं मुमकिन समझता हूँ कि कोई भी फैसला लेंगे ओसामा तो बेहतर फैसला लेंगे, अच्छे बाप के बेटे हैं, अच्छा फैसला लेंगे, ये उनका फैसला।
आज मीटिंग का मकसद का ये तो नहीं कि ओवैसी का नज़र या उसामा साहब पे और बिहार पे मजबूत पकड़ करने की है?
आ, मामला ये है कि ज़रा इस बात का ख्याल रखें, ये कोई मीटिंग नहीं है, ये आपके यहाँ भी हमारे यहाँ भी हर धड़कते हुए दिल और इंसान के इसमें है कि खुशियों में शरीक न हो पाए हो पाए गम में शरीक होना चाहिए। ये हम गम में शरीक होने।
सर कल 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 जिस तरह लालू यादव का जन्मदिन था और ऐसे में मांझी से मिलने तेज प्रताप, इसको क्या मानना है? बिहार की राजनीति में तो हलचल मचा हुआ है।
अब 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 सवाल ये पैदा होता है कि बिहार की हुकूमत शुरू से बैसाखी पर खड़ी है, है ना? तो जाहिर है कि कभी पौवा को कभी पासी को ठीक करने के लिए लोग दाएं बाएं होते रहते हैं। और वैसे भी एक बात मैं कह दूं बिहार की सियासत के बारे में कि किसको ये फिक्र है कि कारवां का क्या हुआ, हर कोई लड़ रहा है कि सरदार कौन। बिहार में इस वक्त सिर्फ चीफ मिनिस्टर बनने की लड़ाई है। जनता का कोरोना में क्या हाल हुआ, बच्चों की पढ़ाई कहाँ गई, नौजवानों का रोजगार कहाँ गया, इस पर बात करने के लिए कोई भी तैयार नहीं है। सारे लोग इक़्तिदार की बात करते हैं, मीडिया के लोग हैं, आपके माध्यम से हम कहना चाहेंगे कि नौजवानों को जगाइए कि किसी के इक़्तिदार बदलने और नहीं बदलने से तुम्हारी तस्वीर नहीं बदलने जा रही है, तुम्हारे हक और हुकूक कैसे मिलेंगे।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह बिहार के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।